Good morning dear students, class UKG. Today subject is EVS. आज EVS में हम लोग पढ़ेंगे our senses के बारे में। Page number 103, now I know book term 1। Our senses यानी कि सेंस ऑर्गन्स। तो हमारे बॉडी में बहुत सारे पार्ट्स हैं, जैसे कि eyes, nose, ear, hand, leg, finger, hair, बहुत सारे बॉडी पार्ट्स हैं और सभी बॉडी पार्ट्स के अलग-अलग यूज़ है, अलग-अलग कामों के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आँखों से हम लोग देखते हैं, हाथ से लिखते हैं, पैर से चलते हैं। तो जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं उनमें से 5 पार्ट्स को कहा गया है सेंस ऑर्गन्स। हमारे पास 5 सेंस ऑर्गन्स हैं जो हमें बाहरी दुनिया के बारे में बताते हैं कि चीज़ें कैसी दिख रही हैं, किसी चीज़ का स्मेल कैसा है और हम क्या सुन रहे हैं, इस तरह की चीज़ों के बारे में बताते हैं, वो है सेंस ऑर्गन्स। तो हमारे पास जो सेंस ऑर्गन है वो है 5, eyes, nose, ear, tongue and skin. कितने सेंस ऑर्गन है? 5। कौन-कौन से हैं? Eyes, nose, ears, tongue and skin, यानी कि आँख, नाक, कान, जीभ और त्वचा। और ये सभी सेंस ऑर्गन्स हमें कुछ ना कुछ बताते हैं। जैसे कि आँख, आँख से हम क्या करते हैं? देखते हैं। तो यूज़ ऑफ आइज़ क्या है? आइज़ टू सी, आँख किस लिए है? तो देखने के लिए। नोज़ किस लिए है? तो सूंघने के लिए। किसी भी चीज़ का स्मेल, अच्छी सुगंध या ख़राब सुगंध, जैसे कि फ्लावर की खुशबू, गुलाब के पौधे की खुशबू कितनी अच्छी लगती है, गुलाब के फूल की खुशबू, तो इससे हमें किसे पता चलता है? नोज़ के से पता चलता है। जैसे कि डस्टबिन का स्मेल बहुत ही बदबू होता है, ये किससे पता चलता है? नोज़ से। तो नोज़ हमें किस में हेल्प करते हैं? सूंघने में, यानी कि स्मेल करने में। ईयर्स, ईयर्स किस लिए होते हैं? तो सुनने के लिए। कौन सी आवाज़, अगर आपके आसपास कोई आवाज़ आ रही है और आप उसे सुन रहे हैं तो वो कानों की वजह से सुनते हैं, कान की वजह से। तो हियर और टंग, जब हम कुछ खाते हैं तो हमें पता चलता है कि ये चीज़ मीठी है या नमकीन है या फिर खट्टा है। जैसे कि आइसक्रीम, आइसक्रीम खाते हैं अच्छा लगता है, जब कोई मिठाई खाते हैं तो मीठा लगता है। तो ये सब हमें कैसे पता चलता है? टंग के वजह से उसका टेस्ट पता चलता है। स्किन, स्किन हमें किसी चीज़ के बारे में महसूस कराते हैं। जैसे कि अगर बर्फ़ को, आइस को हम छूते हैं तो पता चलता है कि आइस ठंडा है। जब किसी गर्म चीज़ को, बहुत ही गर्म पानी को छूते हैं तो पता चलता है कि पानी बहुत गर्म है। तो ये सब हमें महसूस किस वजह से होता है? स्किन के वजह से, यानी कि त्वचा के वजह से। तो आप लोग इसको बुक में पढ़ेंगे। Eyes to see, nose to smell, ears to hear, tongue to taste, skin to feel. यहाँ तक आप लोग पढ़ेंगे और फिर आपको कॉपी पर भी लिखना।
We have five sense organs. हमारे पास पांच सेंस ऑर्गन्स हैं, ज्ञानेंद्रियां हैं। Eyes, nose, ears, tongue, skin. Eyes means आँख, नोज मीन्स नाक, ईयर मीन्स कान, टंग मीन्स जीभ और स्किन मीन्स त्वचा। और ये सभी सेंस ऑर्गन्स के क्या यूज़ हैं हमारे पास, ये किस लिए हैं? तो आईज टू सी, देखने के लिए। S W C, see means होता है देखना। नोज टू स्मेल, नाक किस लिए? सूंघने के लिए। तो S M E double L smell, smell means क्या होता है? सूंघना। ईयर, ईयर से हम लोग क्या करते हैं? सुनते हैं। तो ईयर टू हियर, कान किस लिए? सुनने के लिए। तो H E A R hear, hear means सुनना। Tongue, T O N G E tongue, tongue किस लिए होते हैं? जीभ किस लिए? तो स्वाद लेने के लिए, चखने के लिए, टू टेस्ट। तो T A S T taste, taste means क्या होता है? स्वाद लेना या चखना। स्किन, एस के I N skin, skin किस लिए है? त्वचा किस लिए हमारे पास? तो टू फील, महसूस करने के लिए किसी चीज़ के बारे में। तो F double E L feel, feel means होता है महसूस करना। Eyes to see, nose to smell, ear to hear, tongue to taste, skin to feel. See means देखना, स्मेल मीन्स सूंघना, here means सुनना, टेस्ट मीन्स स्वाद लेना या चखना, फील मीन्स महसूस करना। और आप लोग इस सभी सेंस ऑर्गन्स एंड यूज़ को फाइव फाइव टाइम्स लिखेंगे। आईज टू सी, तो फाइव टाइम्स यहाँ पे लिखेंगे आईज और टू सी को फाइव टाइम्स लिखेंगे। फिर वैसे ही नोज़ और टू स्मेल को फाइव टाइम्स लिखेंगे। Ears to hear, tongue to taste और स्किन टू फील को भी लिखेंगे। और सभी बच्चे रिमेंबर करेंगे एंड वीडियो सेंड करेंगे। Okay students, thank you, bye bye.